नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर सिंह आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, Geography की अपनी पिछली क्लास में हम लोगों ने जो भारत की जलवायु है उस पर संपूर्ण अध्ययन किया। उसमें दोस्तों जो भारत की जलवायु से जो संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उन पर भी हम लोगों ने बहुत अच्छी तरीके से चर्चा की थी। आज के सेशन में दोस्तों हम लोग जो भारत की जलवायु है उससे संबंधित बनने वाले जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन पर चर्चा करेंगे। तो दोस्तों आप लोग वीडियो के साथ अंत तक अवश्य बने रहें तथा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। दोस्तों आप लोग प्रश्न को हल करके जो अपना स्कोर कार्ड हुआ कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएँ। चलिए दोस्तों देखते हैं हमारा आज का पहला प्रश्न है, भारत की जलवायु की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? तो दोस्तों भारत की जलवायु की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? हवाओं का मौसमी परिवर्तन, बी नंबर है वर्ष भर लगातार वर्षा, सी नंबर है पवनों की दिशा में परिवर्तन और डी नंबर है ग्रीष्म एवं शीतकालीन पवनों का प्रभावी होना। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसमें दोस्तों ऑप्शन जो हमारा सही होगा वो सही हुआ सी नंबर, पवनों की पवनों की दिशा में परिवर्तन। तो ऑप्शन नंबर सी यह सही हो जाएगा। अगला दोस्तों क्वेश्चन देखिएगा, भारतीय मानसून का वर्णन सबसे पहले किस अरब विद्वान द्वारा किया गया था? तो दोस्तों भारतीय मानसून का वर्णन सबसे पहले किस अरब विद्वान द्वारा किया गया था? तो इसमें दोस्तों कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसमें ऑप्शन जो सही होगा हमारा वह सही होगा बी नंबर, अल मसूदी। दोस्तों अल मसूदी ने सबसे पहले भारतीय मानसून का वर्णन किया था। आगे दोस्तों देखिएगा अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय मानसून को प्रभावित नहीं करता है? तो दोस्तों इसमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो इसमें से भारतीय मानसून को प्रभावित नहीं करता है? Option number A El Nino, B number है जेट स्ट्रीम, सी नंबर है तिब्बत का पठार और डी नंबर गल्फ स्ट्रीम। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह सही होगा डी नंबर गल्फ स्ट्रीम। दोस्तों गल्फ स्ट्रीम जो है यह एक जलधारा है, गर्म जलधारा हमारी है, यह भारतीय मानसून को प्रभावित नहीं करती है। बाकी दोस्तों जो जेट स्ट्रीम है या तिब्बत का पठार, एल नीनो हो चाहे ला नीना हो, वह दोस्तों सभी भारतीय मानसून को प्रभावित करती हैं। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, अमृतसर एवं शिमला एक ही अक्षांश पर स्थित है परंतु उनकी जलवायु में भिन्नता का कारण है। तो दोस्तों अमृतसर एवं शिमला एक ही अक्षांश पर स्थित है परंतु उनकी जलवायु में भिन्नता का कारण क्या है? देखिएगा इसमें कौन सा आंसर सही होगा। ए नंबर है उनकी ऊंचाई में भिन्नता, बी नंबर है उनकी समुद्र से दूरी, सी शिमला में बर्फबारी और डी नंबर अमृतसर में प्रदूषण। तो इसमें दोस्तों जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह सही होगा ए नंबर, उनकी ऊंचाई में भिन्नता। ए नंबर जो ऑप्शन है वह दोस्तों सही हो जाएगा।
हाँ तो अमृतसर एवं शिमला में एक ही अक्षांश पर उनकी जलवायु में विभिन्नता, उनकी ऊंचाई में विभिन्नता। हाँ दोस्तों, जिसमें ऑप्शन सही होगा वह सही होगा ए नंबर, यह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस राज्य में दक्षिण पश्चिम मानसून से वर्षा नहीं होती है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से किस राज्य में दक्षिण पश्चिम मानसून से वर्षा नहीं होती? इसमें दोस्तों आप लोग बताइए कौन सा आंसर हमारा सही होगा। Rajasthan, B number Tamil Nadu, C number Karnataka और डी पंजाब। तो इसमें दोस्तों जो ऑप्शन हमारा सही होगा वो बी नंबर सही होगा, तमिलनाडु। दोस्तों तमिलनाडु में दक्षिण पश्चिम मानसून से वर्षा नहीं होती। इसमें दोस्तों उत्तर पूर्वी मानसून जो लौटते हुए मानसून होते हैं उनसे उससे वर्षा तमिलनाडु में होती है। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, तमिलनाडु में शरदकालीन वर्षा अधिकांशतः जिन कारणों से होती वह है। तो दोस्तों अभी बताया मैंने आपको कि तमिलनाडु में जो शरदकालीन या शीतकालीन वर्षा होती है वह किन कारणों से होती है। तो दोस्तों जो उत्तर पूर्वी मानसून है इन्हीं के कारण तमिलनाडु में या कोरोमंडल मंडल जो हमारा तट है उस पर वर्षा होती है। ऑप्शन नंबर जो सी है इसमें सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न हमारा है, दक्षिण पश्चिम मानसून निम्नलिखित में से किस प्रदेश में सर्वाधिक सर्वप्रथम प्रवेश करता है? तो दोस्तों दक्षिण पश्चिम मानसून निम्नलिखित में से किस प्रदेश में सर्वप्रथम प्रवेश करता है? जब मैंने आपको दक्षिण पश्चिम मानसून बताया था उसमें जो अरब सागर से उठने वाला मानसून या दक्षिण पश्चिम मानसून मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको बताया था कि यह सर्वप्रथम किस राज्य में प्रवेश करता है। तो सर्वप्रथम दोस्तों आपको बताया था कि केरल राज्य में जो हमारे पालघाट या पालघाट या सेनकोट्टा दर्रा है उनसे दोस्तों यह केरल में सर्वप्रथम प्रवेश करता है। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर डी है वह सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, देश में देश के किस भाग में मानसून के अरब सागर एवं बंगाल की खाड़ी दोनों दोनों ही शाखाओं से वर्षा होती है? तो दोस्तों इसमें कौन सा राज्य है जो दोनों, जो अरब सागर का मानसून या बंगाल की खाड़ी का मानसून दोनों से वर्षा प्राप्त करता है? तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह सही होगा सी नंबर, पंजाब। पंजाब राज्य जो है दोस्तों दोनों जो अरब सागर से उठने वाले मानसून या बंगाल की खाड़ी से उठने वाले मानसून दोनों से जो है वर्षा प्राप्त कर, करता है। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, असम एवं पश्चिम बंगाल, असम, पश्चिम बंगाल तथा उड़ीसा राज्यों में मानसून पूर्व आने वाली तड़ित झंझाएं निम्न में से किस नाम से जानी जाती हैं? तो दोस्तों असम, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा राज्यों में मानसून पूर्व आने वाली तड़ित जो झंझाएं हैं निम्न में से किस नाम से जानी जाती हैं? तो दोस्तों इसमें जो ऑप्शन सही होगा हमारा ए नंबर, नॉर्वेस्टर्स। जो असम, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में मानसून पूर्व आने वाली तड़ित झंझाएं नॉर्वेस्टर्स के नाम से जानी जाती हैं। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, भारत के कोरोमंडल तट पर सर्वाधिक वर्षा होती है। तो मैंने अभी आपको बताया कि जो भारत का कोरोमंडल तट, वही दोस्तों तमिलनाडु वाला तट, इस पर सर्वाधिक वर्षा उत्तर पूर्वी मानसून से होती है। और किस महीने में होती है? तो दोस्तों अक्टूबर नवंबर महीने में। शीतकालीन वर्षा होती है दोस्तों तो ये अक्टूबर नवंबर महीने में होगी। ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, भारत के उत्तर पश्चिमी उत्तर पश्चिमी भाग में शीतकालीन वर्षा का कारण है। तो दोस्तों जो भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में शीतकालीन वर्षा का कारण, तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह होगा पश्चिमी विक्षोभ। जो उत्तर पश्चिमी, वही दोस्तों उत्तर पश्चिमी, वही जम्मू कश्मीर, लद्दाख, ये वाला क्षेत्र, तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह पश्चिमी विक्षोभ होगा। ऑप्शन नंबर सी इसमें सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा अगला प्रश्न हमारा, भारत में सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्र कौन से हैं? तो दोस्तों भारत में सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्र कौन से हैं? तो इसमें ऑप्शन हमारा कौन सा सही होगा? इसमें ऑप्शन सही होगा ए नंबर, पश्चिमी घाट, हिमालय क्षेत्र तथा मेघालय। या दोस्तों इनमें भारत में आपको पता ही होगा कि पश्चिमी घाट हो चाहे हिमालय क्षेत्र हो जो शिवालिक रेंज वाला क्षेत्र है, वह चाहे दोस्तों मेघालय राज्य हो, उत्तर पूर्वी हमारा जो भारत है उसमें मेघालय राज्य हो, या दोस्तों भारत में सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करते हैं। आगे दोस्तों देखिएगा, भारत में सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान है, तो अभी आपको बताया जो मेघालय में दोस्तों हमारा मासिनराम है, यहाँ दोस्तों सर्वाधिक वर्षा होती है। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा, भारत में सबसे अधिक तथा सबसे कम वर्षा प्राप्त करने वाले दो राज्यों का सही क्रम निम्नलिखित में से कौन है? तो इसमें आप लोग बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसमें दोस्तों ऑप्शन जो हमारा सही होगा वह सही होगा मेघालय। आपको पता ही होगा मेघालय में सर्वाधिक वर्षा होती है तथा राजस्थान में सबसे कम वर्षा होती है, तो इसमें ऑप्शन हमारा सही होगा बी नंबर। आगे दोस्तों देखिएगा, मासिनराम तथा चेरापूंजी अधिक वर्षा, चेरापूंजी में अधिक वर्षा होती है क्यों? इसमें दोस्तों मासिनराम और चेरापूंजी दोनों दोस्तों जो मेघालय में पड़ते हैं हमारे यहाँ अधिक वर्षा होती है, क्योंकि दोस्तों आपको पता ही होगा यहाँ दोस्तों जो हमारी पहाड़ियाँ हैं गारो खासी जयंतिया या दोस्तों कीप के आकार में स्थित हैं, तो दोस्तों इन्हीं में इन्हीं के कारण जो जो मासिनराम और चेरापूंजी है यहाँ अधिक अत्यधिक वर्षा होती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी जो है सही हो जाएगा, यहाँ की पहाड़ियाँ कीप की आकृति की हैं। अगला प्रश्न दोस्तों देखिएगा, दिल्ली में अधिक वार्षिक तापांतर का कारण है। दोस्तों अधिक वार्षिक तापांतर का कारण क्या है दिल्ली में? तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, समुद्र से अधिक दूरी। ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, भारत में, भारत के किस भाग में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? तो दोस्तों भारत के किस भाग में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? आपको मैंने बताया था जो राजस्थान का मरुस्थलीय क्षेत्र है यहाँ दोस्तों सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है। इसमें ऑप्शन नंबर डी जो है वह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा अगला प्रश्न हमारा, जम्मू कश्मीर में होने वाली शीतकालीन वर्षा का कारण कौन सा है? तो दोस्तों जम्मू कश्मीर में शीतकालीन वर्षा जो है उसका कारण है, मैंने अभी आपको बताया कि जो हमारी हमारा पश्चिमी विक्षोभ है या दोस्तों जम्मू कश्मीर चाहे चाहे लद्दाख हो वहाँ पर वर्षा का कारण बनता है। ऑप्शन नंबर बी जो है वह सही हो जाएगा।
आगे दोस्तों देखिए अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे कम वार्षिक वर्षा होती है? तो दोस्तों आपको पता होगा जो लेह है, यहाँ दोस्तों हमारे भारत में सर्वाधिक कम वर्षा जो है वह लेह में ही, लेह में होती है। ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा अगला प्रश्न हमारा, यदि भारत में कर्क रेखा के स्थान पर विषुवत रेखा होती तो यहाँ की जलवायु पर क्या प्रभाव पड़ता? तो दोस्तों अगर भारत में कर्क रेखा के स्थान पर विषुवत रेखा होती तो यहाँ का तापमान भी सर्वाधिक होता, और तापमान जब सर्वाधिक होता तो दोस्तों वर्षा भी सर्वाधिक होती। तो ऑप्शन नंबर जो बी हमारा वह सही हो जाएगा, अधिक ताप एवं अधिक वर्षा। अगला प्रश्न दोस्तों देखिएगा, मानसून वर्षा की विशेषता नहीं है। मानसून वर्षा की विशेषता इसमें से कौन सी नहीं है? तो दोस्तों मौसमी वर्षा, अनिश्चित तथा अनियमित वर्षा, वर्षा का असमान वितरण, और डी नंबर है वर्षा होने वाले दिनों की निरंतरता। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर डी है वह सही हो जाएगा, वर्षा होने वाले दिनों की निरंतरता। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, भारत का अधिकांश भाग कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, पर इसे एक उष्णकटिबंधीय देश कहते हैं। तो दोस्तों भारत का अधिकांश भाग कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, पर इसे एक उष्णकटिबंधीय देश क्यों कहते हैं? क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा जो भारत की जलवायु का निर्धारण होता है वह उष्णकटिबंधीय मानसून से ही होता है। इसीलिए जो भारत की भारत का अधिकांश भाग कर्क रेखा के उत्तर में स्थित होने के कारण भी इसे एक उष्णकटिबंधीय देश कहते हैं। तो इसमें ऑप्शन जो सही होगा वह डी नंबर सही होगा। देश की जलवायु का निर्धारण उष्णकटिबंधीय मानसून से होता है। ऑप्शन नंबर डी जो है वह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न हमारा है, देश पुणे में मुंबई से कम वर्षा होती है क्योंकि? दोस्तों पुणे में मुंबई से कम वर्षा इसलिए होती है क्योंकि जो पुणे है वह दोस्तों एक वृष्टि छाया प्रदेश में स्थित प्रांत है, इसीलिए मुंबई में जो है वर्षा अधिक होती है और पुणे में वर्षा कम होती है। तो इसमें ऑप्शन जो सही होगा वह सही होगा डी नंबर। यह वृष्टि छाया में पड़ता है। जो पुणे है दोस्तों यह वृष्टि छाया प्रदेश में पड़ता है, इसीलिए यहाँ वर्षा कम होती है। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, यद्यप भारत का केवल दक्षिणी भाग जो है वह उष्णकटिबंध में स्थित है तथा तथापि संपूर्ण भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय है, इसका कारण है। तो दोस्तों आपको बताया भी कि दोस्त यहाँ जो ये हमारा दक्षिण भारत दक्षिण भाग है वो उष्णकटिबंधीय प्रदेश में स्थित है, लेकिन जो भारत की जलवायु है वो उष्णकटिबंधीय कही कहलाती है, क्योंकि दोस्तों यहाँ जो भारत की जलवायु, भारत की जो वर्षा या मानसून है वह उष्णकटिबंध पर निर्भर करती है। इसमें जो ऑप्शन हमारे क्वेश्चन के अनुसार जो सही होगा वह सही होगा डी नंबर। जो ऊंची हिमालय पर्वत श्रेणियाँ हैं या उत्तर उत्तरी ठंडी हवाओं से इसकी रक्षा करती हैं, क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा जो हिमालय पर्वत है वह दोस्तों उत्तर से जो ठंडी हवाएँ हैं उनको आने से रोकता है। इसीलिए दोस्तों ये जो भारत की जलवायु है यह उष्णकटिबंधीय है। नहीं तो दोस्तों अगर हिमालय ना होता तो भारत का जो उत्तरी भाग है या जो है शीत प्रदेश में परिवर्तित हो गया होता। इसमें जो ऑप्शन सही होगा वह डी नंबर सही होगा।
आगे दोस्तों देखिएगा, भारत में वर्षा का औसत है। तो दोस्तों भारत में वर्षा का औसत है 118 सेंटीमीटर 118 से 120 सेंटीमीटर भारत में वर्षा का औसत है। अगला दोस्तों देखिएगा प्रश्न, मानसूनी जलवायु की प्रमुख विशेषता है। तो दोस्तों मानसूनी जो जलवायु है इसकी प्रमुख विशेषता क्या है? इसकी विशेषता है वायु की दिशा में मौसमी परिवर्तन। ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों देखिएगा, भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में शीतकाल में वर्षा होती है। तो उत्तर पश्चिमी भाग में शीतकाल में वर्षा होती है, मैंने आपको बताया था कि किस कारण उत्तर पश्चिमी भाग जो हमारा ये जम्मू कश्मीर वाला भाग है इसमें वर्षा शीतकाल में किस कारण होती है। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह सही होगा सी नंबर, पश्चिमी विक्षोभों से। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, भारत के उत्तरी मैदानों में शीतकाल में वर्षा होती है। तो इसका भी ऑप्शन जो सही होगा वह सही होगा पश्चिमी विक्षोभ। ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही हो जाएगा। भारत के उत्तरी मैदानों में भी जो शीतकाल में वर्षा होती है वह पश्चिमी विक्षोभ से ही होती है। ऑप्शन नंबर ए यह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न हमारा है कि भारत निम्न में से भारत के किन क्षेत्रों में 200 मिलीमीटर वर्षा होती है। तो दोस्तों 200 मिलीमीटर वर्षा की बात की जाए तो इसमें ऑप्शन हमारा सही होगा या डी नंबर सही होगा। असम, मणिपुर और त्रिपुरा, इनमें दोस्तों 200 मिलीमीटर वर्षा होती है। ऑप्शन नंबर जो डी है यह सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, आम्र वर्षा या मैंगो शावर यह दोस्तों क्या है? दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रश्न है, काफ़ी परीक्षा में पूछा गया है कि आम्र वर्षा क्या है। तो दोस्तों आम्र वर्षा जो है यह बिहार एवं बंगाल में मार्च एवं अप्रैल में होने वाली वर्षा है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है यह सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, भारत में वर्षा का अधिक होते हुए भी यह देश प्यासी धरती समझा जाता है, इसका कारण है। तो दोस्तों भारत में वर्षा का अधिक होते हुए भी यह देश प्यासी धरती का देश समझा जाता है, इसका कारण है। इसमें दोस्तों ए नंबर ऑप्शन है वर्षा के पानी का तेजी से बह जाना, बी नंबर है वर्षा का पानी शीघ्रता से भाप बनकर उड़ जाता है, सी नंबर है वर्षा का कुछ थोड़े ही महीनों में जोर होना, डी नंबर है इनमें से सभी। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह सही होगा डी नंबर, इनमें से सभी। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, भारत में सबसे कम वर्षा का क्षेत्र है। तो दोस्तों भारत में सबसे कम वर्षा का क्षेत्र कौन सा है? मैंने जब आपको बताया था, जब ये हमारा जो दक्षिण पश्चिमी मानसून है या अरब सागर वाला मानसून या दोस्तों गुजरात से प्रवेश करता है और जो अरावली पर्वत श्रेणी है इसी के सहारे उत्तर की ओर बढ़ता चला जाता है। तो दोस्तों जो अरावली पहाड़ी या अरावली जो हमारी पर्वत श्रेणी है उसका जो पश्चिमी भाग है वह हमारा वर्षा से वर्षा अभाव वाला क्षेत्र पड़ता है। तो इसमें वही दोस्तों जो क्षेत्र है वह सबसे कम वर्षा प्राप्त करता है। तो इसमें दोस्तों ऑप्शन जो हमारा सही होगा वह सही होगा कच्छ से लेकर पंजाब हरियाणा तक यह वाला दोस्तों क्षेत्र जो है यह वह सबसे कम वर्षा प्राप्त करता है। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, नीचे स्थानों के युग्म दिए गए हैं, उनमें से कौन सा ऐसा युग्म है जिसके दोनों नगर लगभग समान अक्षांश पर स्थित हैं, फिर भी उनकी वार्षिक वर्षा की कुल मात्रा में अंतर सर्वाधिक सुस्पष्ट है। तो दोस्तों इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह कौन सा सही होगा? कौन से दो नगर लगभग समान अक्षांश पर स्थित है, फिर भी उनकी वार्षिक वर्षा की कुल मात्रा में अंतर सर्वाधिक सुस्पष्ट है। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह सही होगा बी नंबर, अजमेर और शिलांग। इनमें दोस्तों अजमेर में आपको पता ही होगा कि वर्षा जो है वह बहुत ही कम होती है और शिलांग जहाँ दोस्तों वर्षा जो है सर्वाधिक होती है, बहुत ही अधिक मात्रा में होती है। तो इसमें ऑप्शन जो सही होगा वह बी नंबर सही होगा। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न हमारा है, भारतीय उपमहाद्वीप पर ग्रीष्म ऋतु में उच्च तापमान एवं निम्न निम्न दाब हिंद महासागर में वायु का कर्षण करते हैं, जिसके कारण प्रभावित प्रभावित होती हैं। तो दोस्तों जो भारतीय उपमहाद्वीप है, यहाँ पर दोस्तों ग्रीष्म ऋतु में उच्च तापमान एवं निम्न दाब जो उच्च तापमान होगा तो आपको पता होगा कि निम्न दाब होगा। तो दोस्तों यह जो है यह हिंद महासागर में वायु का कर्षण करता है, जिसका, जिसके कारण प्रभावित होती हैं। तो कौन सी, कौन सा मानसून इससे प्रभावित होगा? जो दक्षिण पश्चिम मानसून है, अरब सागर वाला मानसून, यह दोस्तों इससे प्रभावित होगा। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, अल्पकालिक जलवायु संबंधी भविष्य कथन के लिए पिछले दशक में ज्ञात हुई निम्नलिखित स्थितियों में से कौन सी एक भारतीय उपमहाद्वीप में विरल क्षीण वर्षा मानसून से संबद्ध है? तो इसमें जो ऑप्शन सही होगा वह सही होगा हमारा दोस्तों एल नीनो। आपको पता ही होगा कि जो एल नीनो और दक्षिणी दोलन है या दोस्तों भारतीय जो मानसून है इस पर बुरा प्रभाव डालती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न है, झारखंड में वर्षा किस मानसून से होती है? तो दोस्तों झारखंड में वर्षा किस मानसून से होती है? इसमें दोस्तों जो हमारा ऑप्शन सही होगा वह सही होगा दक्षिण पश्चिम मानसून। झारखंड जो है वह दक्षिण पश्चिम मानसून से ही वर्षा प्राप्त करता है। ऑप्शन नंबर जो बी है इसमें यह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, ग्रीष्मकाल में आने वाले तूफानों को निम्नलिखित में से किस स्थान पर काल बैसाखी के नाम से जाना जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है और काफ़ी दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग ध्यान रखें इस प्रश्नों को कि जो ग्रीष्मकाल में जो आने वाले तूफान है इसमें दोस्तों किस राज्य में इसे काल बैसाखी के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों पश्चिम बंगाल में इसे काल बैसाखी के नाम से जाना जाता है। आगे दोस्तों देखिएगा, विश्व में सर्वाधिक वर्षा मासिनराम में होने का कारण है। तो मैंने आपको बताया यहाँ की जो पहाड़ियाँ हैं वह कीपाकार आकृति में स्थित हैं।
इसीलिए दोस्तों यहाँ जो है वर्षा सर्वाधिक होती है। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, दक्षिण पश्चिम मानसून से संपूर्ण भारत में कुल कितने प्रतिशत वर्षा मिलती है? जो भारत है दोस्तों, इसमें सर्वाधिक वर्षा जो प्राप्त होती है वह दक्षिण पश्चिम मानसून या अरब सागर का मानसून जो है इसी से वर्षा प्राप्त होती है। लगभग दोस्तों सत्तर से पचहत्तर प्रतिशत जो वर्षा है यह दक्षिण पश्चिम मानसून से ही भारत को प्राप्त होती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो बी है, बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, चेन्नई में जाड़ों में वर्षा होती है। चेन्नई दोस्तों तमिलनाडु राज्य में स्थित है और तमिलनाडु दोस्तों कोरमंडल वाला तट जो है तो इसमें वर्षा जो है जाड़ों सर्दी में, वही अक्टूबर नवंबर में इसमें दोस्तों वर्षा जो होती है, आपको बताया कि जो उत्तर पूर्वी मानसून है इसी से दोस्तों यहाँ वर्षा होती है। इसमें ऑप्शन जो बी है वह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न हमारा है, चेन्नई की जलवायु कोलकाता की जलवायु की तुलना में गर्म क्यों रहती है जबकि दोनों स्थान समुद्र तट पर स्थित हैं? चेन्नई की जलवायु दोस्तों कोलकाता की जलवायु की तुलना में गर्म रहती है क्योंकि दोस्तों आपको पता ही होगा जो कोलकाता है या दोस्तों हमारे जो कर्क रेखा है उसके समीप स्थित है, जबकि चेन्नई जो है दोस्तों तमिलनाडु राज्य में या दोस्तों आपकी विषुवत रेखा के समीप स्थित है। तो इसमें इसीलिए दोस्तों जो चेन्नई है विषुवत रेखा के करीब स्थित होने के कारण यहाँ दोस्तों तापमान जो है वह अधिक होता है। इसमें ऑप्शन जो सही होगा वह सही होगा, इसमें ऑप्शन सही होगा वह सही होगा सी नंबर। चेन्नई जो है विषुवत रेखा के अधिक समीप है, ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा अगला प्रश्न हमारा, मानसून निवर्तन से सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? तो दोस्तों मानसून निवर्तन से या जो लौटते हुए मानसून है उससे सर, सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? आपको पता ही होगा चेन्नई में। ऑप्शन नंबर जो सी है क्या सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न है, भारत के पश्चिमी तटों में ग्रीष्म में अति उच्च वर्षा मुख्यतः किसके कारण होती है? तो दोस्तों जो पश्चिमी तट है इसमें ग्रीष्म काल में अति उच्च वर्षा होती है उष्ण कटिबंधीय अवस्थिति के कारण। उष्ण कटिबंधीय स्थित है इसी के कारण पश्चिमी तट है दोस्तों इस पर अति अत्यधिक वर्षा होती है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, अक्टूबर नवंबर महीनों में कहाँ अधिक वर्षा होती है? मैंने आपको बताया जो हमारा कोरोमंडल तट है इसी पर दोस्तों अक्टूबर नवंबर में या शीतकालीन वर्षा जो है यहीं पर होती है। इसमें दोस्तों कोरोमंडल तट कह लें आप, तमिलनाडु कह लें, चेन्नई कह लें, इसमें दोस्तों अक्टूबर नवंबर महीने में या दोस्तों शीतकाल कह लें आप लोग, इसमें दोस्तों वर्षा होती है। और होती किस कारण है? जो हमारे उत्तर पूर्वी मानसून है इसी से होती है या लौटे लौटते हुए मानसून इससे ही वर्षा होती है।
अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, भारतीय मानसून मौसमी विस्थापन से इंगित है, इसका जिसका कारण है। तो दोस्तों भारतीय मानसून मौसमी विस्थापन से इंगित है, इसका दोस्तों कारण है स्थल एवं समुद्र का विभेदी तापन। ऑप्शन नंबर जो ए है यह सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, भारत के किस राज्य में जाड़े के मौसम में वर्षा होती है? मैंने आपको बताया तमिलनाडु राज्य में जो है सर्दी में वर्षा होती है और वही अक्टूबर नवंबर महीने में। ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, भारत के पश्चिमी समुद्री तट पर वर्षा किस मानसून से होती है? तो पश्चिमी समुद्री तट, इस पर वर्षा किस कारण होगी, किस मानसून से होगी? तो आपको पता ही होगा, जो दक्षिण पश्चिम मानसून है हमारा, इसी से पश्चिमी समुद्र तट पर या पश्चिमी घाट जो है इस पर वर्षा होगी। ऑप्शन नंबर जो डी है यह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से किस राज्य में प्रत्यावर्ती मानसून का अत्यधिक प्रभाव होता है? प्रत्यावर्ती मानसून या लौट, जो हमारा लौटता हुआ मानसून है, इसका सर्वाधिक प्रभाव कहाँ होता है? तो वही दोस्तों तमिलनाडु राज्य में कोरोमंडल कोरोमंडल जो तट है उस पर होगा। ऑप्शन ऑप्शन नंबर जो हमारा सी है यह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न हमारा, मानसून किस भाषा का शब्द है? तो दोस्तों जो मानसून है आपको पता होगा यह अरबी भाषा का शब्द है। ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न है, भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः प्राप्त होती है। तो मैंने आपको बताया कि भारत जो है वह सर्वाधिक वर्षा किस मानसून से प्राप्त करता है? तो दक्षिण पश्चिम मानसून से। ऑप्शन नंबर जो सी है यह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा, उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य, तो उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है? तो आपको पता होगा इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसमें ऑप्शन जो हमारा सही होगा वह सही होगा सी नंबर, तमिलनाडु। आज का अंतिम प्रश्न दोस्तों हमारा है, निम्न में से कौन सा एक स्थान सबसे कम वर्षा प्राप्त करता है? तो मैंने ऊपर ही दोस्तों प्रश्न हो चुका है हमारा कि निम्न में से कौन सा राज्य, कौन सा स्थान जो है सबसे कम वर्षा प्राप्त करता है? तो दोस्तों लेह जो है यह सबसे कम वर्षा प्राप्त करता है और जो मासिनराम मेघालय में स्थित है यह दोस्तों सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये जो हमारा प्रैक्टिस सेशन था आपको पसंद आया होगा। दोस्तों आप लोग जो प्रश्न है इनको हल करके जो अपना स्कोर कार्ड है वह कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएँ। चलिए दोस्तों, अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।